नमस्कार दोस्तों, द हिंदू Current affairs में आपका स्वागत है। और आज का लेसन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आज मैंने देखा है कि यहाँ से Prelims और Mains के एग्जाम में आपके अच्छे क्वेश्चन आएंगे। आप देखना, बहुत आज शानदार मैंने टॉपिक इंक्लूड किए हैं द हिंदू Newspaper से। तो चलते अपने पहले टॉपिक पर, ठीक है। तीन दिन के Newspaper इसमें कवर है और ये पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है। जैसे हमारे telegram चैनल का नाम है Study IAS with Dharmendra jakhar, एक लाख से अधिक सब्सक्राइबर है, आप भी जुड़ सकते हो। जहाँ पर डेली मैं क्या कर रहा हूँ आजकल पाँच छः अपने Prelims के हिसाब से क्या है एमसीक्यू, अच्छे वाले एमसीक्यू वहाँ पे मैं शेयर करता हूँ, आप उनको अटेम्प्ट ले सकते हो, ठीक है। चलते हैं तो पहले टॉपिक पर। तो ये द हिंदू में एक तस्वीर आई थी जिसमें एक वेटलैंड के बारे में था। जैसे कभी-कभी क्या होता है, यहाँ से भी क्वेश्चन Prelims में बन सकते हैं, क्योंकि आपने कई बार देखा होगा ना कि नेशनल पार्क है, वेटलैंड है, बायोस्फीयर रिजर्व के क्वेश्चन Prelims में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये फ्लेमिंग फ्लेमिंगो जो है उनके बारे में था, ग्रेटर फ्लेमिंगो जो एक वडला वेटलैंड कहाँ पे, गुजरात में है, ठीक है, अहमदाबाद अहमदाबाद के पास में है। तो कभी-कभी वेटलैंड के ऐसे सिंपल क्वेश्चन भी Newspaper से कवर हो सकते हैं। तो यहाँ पे अपने काम का क्या था, जो वडला वेटलैंड है कहाँ पे, गुजरात में। यहाँ पे कौन से पक्षी, जो प्रवासी पक्षी आते हैं विशेषकर हैं ग्रेटर फ्लेमिंगो, तो ये इंपॉर्टेंट है। और जैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं अपन Prelims में आपने कई बार देखा होगा, ये क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट लेना है, 2022 की प्री में आए और ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आए हैं। तो एक काम आपको हमेशा करना चाहिए, जैसे मैं कहता हूँ कि जब Newspaper में या आप प्रीवियस ईयर में ये देख रहे हो बार बार जो क्वेश्चन आए, जैसे ये क्वेश्चन कौन सा है, आर्द्रभूमि और कहाँ पे है, उनके मिलान वाला क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का आप जो थर्टी क्वेश्चन है 2022 का, इसका आप आंसर कमेंट बॉक्स में बताना। और ये आपके लिए होमवर्क क्या है कि मैपिंग करनी है आपको। आज की मैपिंग कौन सी करनी है, हो सके तो जितनी भी वेटलैंड है विशेषकर जो रामसर कन्वेंशन में शामिल है उनको जरूर देख लेना। यहाँ से ऐसे कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं और ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि इनमें से जैसे आपको एक दो भी पता हो तो आप कर सकते हो, लेकिन लास्ट जैसे आपने देखा कि UPSC ने जो अपने ऑप्शन है उनमें बदलाव किया था, तो उसके हिसाब से ये होता है कि सब फिर सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, उसके हिसाब से इनको आप कर सकते हो। तो मैपिंग जरूर करा करो आप, है ना, और इसका कमेंट करके आप आंसर ज़रूर बताना। नेक्स्ट जो टॉपिक है, ये जो टॉपिक है ये इस बार बहुत ज़्यादा चर्चा में, पिछले एक साल से काफ़ी चर्चा में। तो ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं, मैंने पहले भी देखा है, आपको बताया भी है। तो इकोनॉमी के जो क्वेश्चन आते हैं इस बार वोस्ट्रो और जो नोस्ट्रो अकाउंट है इसके बारे में Prelims exam में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और क्वेश्चन बहुत सिंपल भी हो सकता है। सिंपल ऐसा हो सकता है कि एक सामान्य क्वेश्चन आ सकता है कि वोस्ट्रो और नोस्ट्रो जो अकाउंट है ना वो क्या है। एक तो Prelims में ऐसा ही बन सकता है। साथ में Mains में जो क्वेश्चन आएगा कैसे बनेगा, Mains में जो क्वेश्चन आएगा कि किस प्रकार जो वोस्ट्रो अकाउंट है ना हमारे देश की, हमारे देश का जो व्यापार की समस्याएं हैं या जो भुगतान संतुलन की समस्या आती है, हमारे चालू खाता घाटे की यानी केड जो होता है करंट अकाउंट डेफिसिट की समस्या आती है, उसको कैसे सुलझा सकता है। Mains के एग्जाम में जी एस थ्री में ऐसा क्वेश्चन बनेगा, जी एस थ्री में दो हज़ार तेईस चौबीस में ऐसा क्वेश्चन बनेगा, तो इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। बाकी हम पढ़ते हैं कि ये क्यों चर्चा में है। जैसे कि जैसे हाल ही में क्या हुआ है कि वैसे भारत सरकार और आरबीआई ये प्रयास कर रहा था पिछले एक दो साल से कि जैसे हम विशेषकर रूस के साथ जो भी व्यापार करते हैं तो वहाँ की जो मुद्रा है विशेषकर हम कह सकते हैं कि जो हमारी मुद्रा है कि रुपए में हम भुगतान करें। अदरवाइज़ क्या होता है कि हमें विदेश में जो भी हम व्यापार करते हैं, हमें कोई चीज़ बाहर से खरीदनी होती है तो हमें डॉलर चाहिए, तो डॉलर का वैसे भी संकट रहता है, या हम कह सकते हैं कि डॉलर की एक मोनोपोली चलती है, जिसके कारण कहीं ना कहीं हमें जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है उनकी समस्याएँ समस्याओं से होकर गुजरना पड़ता है। कई बार आपने देखा कि जो वेस्टर्न कंट्रीज है रूस पर आर्थिक प्रतिबंध लगाती है तो उसके दौरान भी ये समस्या आ सकती है, ठीक है। स्विफ्ट जो स्विफ्ट ट्रांजेक्शन है उनको लेकर, वायर ट्रांजेक्शन को लेकर समस्या आती है। तो ये एक अच्छा सॉल्यूशन है कि हम अपनी मुद्रा के अंदर भुगतान करें। तो हाल ही में रूस की कई बैंकों ने ऐसा किया है, भारत की जो भागीदार बैंक है उनके साथ में, और हमारी बैंकों ने भी जो रूस की बैंक है उनके साथ ऐसे काम किए हैं। कौन से? वोस्ट्रो अकाउंट के लिए। तो वोस्ट्रो अकाउंट हम सिंपल भाषा में समझे तो आप इनको कह सकते हो कि जैसे रशियन कोई बैंक है, ठीक है, रशिया कोई बैंक है, ये भारत में आता है, भारत की कोई बैंक है, मान लो बी बैंक है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो भारत जब आएगा तो भारत में जो भी व्यापार होंगे, जैसे उस बैंक में वहाँ के जो कंपनियाँ हैं या कोई लोग हैं उनका अकाउंट होता है, तो वो भारतीय मुद्रा में ही भारत के साथ व्यापार कर सकते हैं, ठीक है। तो उनका वोस्ट्रो अकाउंट खोला जाता है। नोस्ट्रो भी एक तरह से यही है, मतलब नोस्ट्रो और वोस्ट्रो में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, बस इसमें यह अंतर है कि कहाँ पे वो खाता खोला जा रहा है, ठीक है। तो लैटिन भाषा में इसका अलग अलग अर्थ होता है, ये आपका ये हमारा ऐसा कुछ करके होता है। बाकी ज़्यादा डिटेल आप जानना चाहो तो कोई भी आप यूट्यूब पर थोड़ा सा रिसर्च कर लेना इसका ना, क्योंकि इस बार मैं मान रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आ सकता है। सामान्य भाषा में तो आप समझ गए होंगे कि जैसे हाल ही में जो रूस रशियन बैंक है उन्होंने भारत में जो भारतीय भागीदार बैंकों के साथ खाते खोले थे उसको हम कह सकते हैं वोस्ट्रो अकाउंट। हमारी बैंक पे जब रूस में कोई अकाउंट खोलती है ऐसा ना, हमारी मुद्रा में उनको एक तरह से भुगतान करने के लिए, ठीक है, तो वो हमारी बैंक के लिए वोस्ट्रो हो जाएगा और उनके लिए नोस्ट्रो हो जाएगा। तो सिंपल भाषा में क्या है, ये अरेंजमेंट क्या है, ऐसा क्वेश्चन आएगा। देखो सिंपल क्वेश्चन भी आएंगे प्री में, कोई ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं, आप बेसिक नॉलेज रखोगे तो आराम से इनको कर सकते हो। जैसे जो स्पेशल अरेंजमेंट जो है ना वोस्ट्रो रोस्ट्रो अकाउंट के ना, तो इनके क्वेश्चन आ सकते हैं, सॉरी वोस्ट्रो नोस्ट्रो अकाउंट के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो वोस्ट्रो खाता वह खाता है जिसमें घरेलू बैंक विदेशी बैंकों के लिए घरेलू मुद्रा रखते हैं। अभी हमने बात की कि जैसे हमारे घरेलू बैंक एसबीआई बैंक है और विदेशी कोई रूस की बैंक है, अभी हमने दो तीन बैंकों का नाम देखा, उनके लिए घरेलू मुद्रा रखते हैं, जैसे भारत के मामले में रुपया, तो वो उनके लिए कौन सा खाता हो जाएगा, ये उनके लिए हो जाएगा वोस्ट्रो खाता, ठीक है। और इनसे फ़ायदा क्या होता है कि घरेलू बैंक इनका उपयोग अपने उन ग्राहकों को अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग सुविधाएं प्रदान करता है, इससे फ़ायदा होता है, ठीक है। वैश्विक बैंकिंग की जो समस्याएं होती है, जटिल समस्याएं होती है, उनको सुलझाने में ये काम आता है, ठीक है। और इससे कहीं ना कहीं वही बात आती है कि जो डॉलर की या जो अन्य मुद्राओं की समस्या होती थी उससे क्या हो जाएगा, व्यापार सरल हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें किसके साथ जुड़ी हुई है, हमारी इकोनॉमी के साथ जुड़ी हुई है, जीडीपी के साथ जुड़ी हुई है, तो इसको लेकर क्वेश्चन हम अवश्य बनेंगे, इसमें कोई शक नहीं है, विश्वास रखो इस बात का, ये क्वेश्चन आएगा। तो आपको छोटा सा होमवर्क इसका भी देता हूँ कि आप एक काम करना, गूगल पे वोस्ट्रो, गूगल पे क्या यूट्यूब पे वोस्ट्रो नोस्ट्रो अकाउंट के बारे में थोड़ी एक्स्ट्रा जानकारी ले लेना, ठीक है, उससे आपको और ज़्यादा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा मामला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको थोड़ा सा सेल्फ स्टडी के लिए गाइड करूँ कि ऐसा नहीं कि आप किसी पर डिपेंड हो, मतलब जैसे द हिंदू आपको पढ़ना चाहिए, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि, लेकिन कई एस्पिरेंट जैसे विशेषकर हिंदी मीडियम के एस्पिरेंट उनको द हिंदू समझ में नहीं आता है। इंग्लिश मीडियम वालों को पता है कि आराम से कर सकते हैं, लेकिन उनको भी ये बताने वाला हूँ कि कैसे पढ़ा जाना चाहिए। जैसे अपने लेसन ऐसे ही होते हैं कि आपको हमेशा गाइड करेंगे कि आप न्यूज़पेपर पढ़ते समय किन बातों को ध्यान रखो, कैसे प्रीवियस ईयर को ध्यान रखोगे, कैसे अपने सिलेबस को ध्यान रखोगे, कैसे प्री में क्वेश्चन आए, मेंस में क्वेश्चन आए, तो वो मैं यहाँ पे साथ लेके चलता हूँ। तो अब हम बात करते हैं मेंस में कैसे काम आएगा। तो मेंस में जो हम बात करें कि क्वेश्चन कैसा बनेगा, क्वेश्चन ऐसा बनेगा कि हमने देखा कि हमारे देश में जो चालू खाता घाटा है, यानी जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, उसकी बहुत सारी समस्याएं हैं। या हम कह सकते हैं कि कई बार आर्थिक प्रतिबंध लगते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे हमारा जो डॉलर भंडार है वो भी कम होता है। भुगतान संतुलन की बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो समस्या आती है उनका कैसे इनका समाधान निकाला जा सकता है, तो ऐसा क्वेश्चन मेंस के एग्जाम में जरूर आएगा, ठीक है। तो ये कैसे काम करता है इसके बारे में हम देखें तो वैसे डिटेल में ज़्यादा जाने की आवश्यकता नहीं, लेकिन फिर भी इसके तीन घटक होते हैं। कौन से घटक घटक होते हैं? तीन। एक चालान यानी जो इनवॉइस होता है, एक एक्सचेंज रेट होता है, एक मतलब जो निपटारा करते हैं, भुगतान करते हैं ना। तो जैसे विनिमय दर के लेकर कई क्वेश्चन आ चुके हैं। विनिमय दर का आप समझते हो कि जैसे थोड़ा सा इंग्लिश में भी इसको देख लेते हैं, तीन कंपोनेंट इसके होते हैं, एक तो इनवॉइसिंग, एक होता है एक्सचेंज रेट और सेटलमेंट। जैसे कैसे काम करेगा कि हम कैसे भुगतान करेंगे, तो उसमें ये तीन कंपोनेंट होते हैं उसके, ठीक है। जैसे आ, हम कोई चीज़ खरीदते हैं, कहाँ से, रूस से चीज़ खरीदते हैं, तो हम कितना रुपया भुगतान करेंगे, ये सब डिपेंड करेगा इन तीन चीज़ों पे, ठीक है, चालान पे, विनिमय दर पे और निपटान की प्रक्रिया पर। तो यहाँ पे मतलब डिटेल में आपको बताने की आवश्यकता नहीं, बहुत ही सिंपल है। मैं नोट्स इस प्रकार देता हूँ कि आपको एक्स्ट्रा डिटेल भी यहाँ पे मिल जाए, वैल्यूएशन मिल जाए, लेकिन जब समझाता हूँ तो बहुत आपको वो चीज़ें समझाता हूँ जो आपके काम की है ना। तो एक्स्ट्रा नोट्स पे जानबूझ के ऐड करता हूँ ताकि आप खुद भी पढ़ सको, इनको थोड़ा सेल्फ स्टडी भी कर सको, ठीक है। तो इसको ज़्यादा समझाऊंगा नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो इसमें मुख्य रूप से क्या है कि ये कैसे काम आएगा, अपने मतलब मेंस के एग्जाम में कैसे काम आ सकता है, तो इसके उद्देश्य क्या है। तो जैसे हम बात करें आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस की भी बात करें तो उसके अंदर ये बताया गया था कि जो हमारा चालू खाता है उससे संबंधित व्यापार प्रवाह के निपटान के लिए विशेष रूप से जैसे अमेरिकी डॉलर है या जो अन्य विदेशी मुद्रा है उनकी मांग बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। विशेषकर हम कह सकते हैं डॉलर की डिमांड ज़्यादा होती है क्योंकि हम किसी भी देश के साथ अन्य देश के साथ व्यापार करेंगे तो वहाँ जो एक एक्सचेंज कह सकते हैं माध्यम जो हमारा है डॉलर रहता है। तो लेकिन डॉलर की एक सीमा होती है कि कितना हम डॉलर यहाँ पे भंडार बना पाएंगे, ठीक है। उसके चक्कर में कई बार ये होता है कि हमारा जो रुपया डॉलर के मुकाबले काफ़ी गिरता भी है। तो इन सब सभी समस्या को समाधान क्या है, वोस्ट्रो नोस्ट्रो अकाउंट यहाँ पे नजर आता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। एक तो ये होता है कि इससे क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं जो चालू खाता घाटा है उसकी समस्या आती है, भुगतान संतुलन की समस्या आती है, वो दबाव हमारे ऊपर कम हो जाएगा। तो ये अच्छा मतलब चीज़ें यहाँ पे बताई गई है।
इसके अलावा जैसे यदि हम बात करें कि ब्यूरो ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट की यदि हम बात करें, उनकी एक रिपोर्ट देखें त्रिवार्षिक सेंट्रल बैंक सर्वे 2022 के अनुसार, तो अमेरिकी डॉलर सभी ट्रेडों में अठासी प्रतिशत सबसे प्रमुख एक मुद्रा का माध्यम होता है, ठीक है। जैसे भारतीय रुपये का बात करें तो मात्र कितना है, एक दशमलव छः प्रतिशत है। तो यहाँ पे डॉलर का कितना ज़्यादा महत्व है, तो कहीं ना कहीं इनका जो वर्चस्व है वो यहाँ पे टूटेगा। तो ये ये जो टॉपिक है कहाँ पे राउंड घूम रहा है, ये टॉपिक घूम रहा है अपने ट्रेड, जो बैलेंस ट्रेड है, जो भुगतान की समस्या है, व्यापार की जो समस्या है, उनको सुलझाने पर यहाँ पे है। तो आपके पास अच्छे डाटा होंगे ना तो आप मेंस में लिख सकते हो। जैसे ये डाटा यहाँ पे अच्छा डाटा आप इनको मेंस के एग्जाम में इस्तेमाल करना, ठीक है। बाकी जैसे क्वेश्चन कैसे आया, पहले भी क्वेश्चन जो आए हुए हैं, जैसे रुपए की परिवर्तनीयता से क्या तात्पर्य, इस टॉपिक के साथ जुड़ा हुआ है। आपने हर साल देखा होगा ना, इस टॉपिक से जो भुगतान संतुलन वाले टॉपिक है, हर साल दो तीन क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं। कौन से क्वेश्चन जो हमारी इकोनॉमी को हमें प्रैक्टिकल रूप से प्रभावित करते हैं ना, वो क्वेश्चन आते हैं। तो इस क्वेश्चन का भी जवाब आप देना, थर्टी फोर यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन दो हज़ार पंद्रह का, आप जवाब देना। मैं जानबूझ के एम सी क्यू शामिल कर रहा हूँ ताकि आप मेरे साथ अपनी तैयारी कर पाओ ना। जैसे आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट लोगे, आपने बहुत सारे इकोनॉमी के टॉपिक पढ़े हुए हैं, ये टॉपिक पढ़े हुए हैं, तो इस टॉपिक को अटेम्प्ट लोगे तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट लोगे तो आपकी तैयारी भी मेरे साथ साथ होती रहेगी। कुछ क्वेश्चन का आंसर मैं बताता हूँ, कुछ आपके लिए छोड़ता हूँ ताकि आप थोड़ा सा प्रयास करो, एफर्ट लगाओ इन चीज़ों को खोजने में, देखने में, और अपना क्वेश्चन निकाल के लाओ। बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका जवाब जरूर बताना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और जैसे ये एम सी क्यू है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह से जैसे मैंने आपको बता रहा था कि हाल ही में हमने क्या किया है, जैसे ये आर्ट एंड कल्चर वाली जो एम सी क्यू है, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने कई बार बताया कि आर्ट एंड कल्चर में आपको क्या पढ़ना है, आपकी जो इलेवंथ और ट्वेल्थ की जो फाइन आर्ट की एन सी ई आर टी है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ की फाइन आर्ट की एन सी ई आर टी, तो इसके जो हंड्रेड एम सी क्यू है, ये इस, इस तरीके से मैंने बनाए हैं कि आपकी क्या होगी। जैसे आप क्वेश्चन का एक बार लेवल देख लो ना, लेवल क्या होगा, UPSC का पैटर्न होगा, एकदम बढ़िया से होगा इलेवन ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी का। और ये एन सी ई आर टी पढ़ते समय आपका लगभग काम बन जाएगा कि क्वेश्चन किस टाइप के आए हैं। मैंने यहाँ पे लिख दिया है, जो सोल्यूशन है, ट्रिक्स है, सब यहाँ पे ऐड कर दिए। आप क्वेश्चन का यहाँ पे देखो, तरीका भी देख लो किस प्रकार UPSC पूछता है ना। जैसे लास्ट ईयर ये क्वेश्चन UPSC ने इस, इस तरीके से फ्रेम किए थे, तो अपने अपने जो क्वेश्चन है वो भी इस तरह से अब की बार फ्रेम किए हैं। और ये चैप्टर वाइज है, जैसे चैप्टर वाइज कैसे है, जैसे आप ये देख रहे हो ना कि जैसे इलेवंथ क्लास की जो फाइन आर्ट की एन सी ई आर टी उसका पहला चैप्टर है, ये सेल चित्र वाला चैप्टर है, तो उसके कितने क्वेश्चन बन गए, अच्छे वाले क्वेश्चन कितने बने वो वहाँ पे ऐड किए। जैसे क्वेश्चन एंड हुए उस चैप्टर के जो आंसर होंगे वो साथ में ऐड किए, ताकि आप मॉक टेस्ट ले पाओ। हर एक क्वेश्चन के बाद में आंसर इसलिए नहीं दिया कि फिर आपका जो मॉक टेस्ट होता है वो नहीं हो पाएगा, तो आप इनको एक तरह से मॉक टेस्ट की तरह ले सकते हो। अच्छे अच्छे इसमें डायग्राम जो मैप है, अच्छी जो फोटो है इनकी वो भी यहाँ पे ऐड की है। जैसे अपना टेंथ जो टेन ईयर का ना, वैसे ही इनको मैं बना रहा हूँ, जो एन सी ई आर टी के एम सी क्यू बना रहा हूँ। तो आप ये देख रहे हो ना, आजकल जैसे द हिंदू दो तीन दिन से क्यों आ पाता है, क्योंकि कंटेंट का भी काम करना पड़ता है, इनकी प्रूफ रीडिंग करनी पड़ती है, बहुत सोच समझ के इनको थोड़ा डिजाइन करना पड़ता है, काफ़ी टाइम जाता है, ठीक है। हमारी टीम भी साथ में काम करती है और साथ में क्वेश्चन की जो डिज़ाइन है, प्रूफ रीडिंग है, वो भी मैं काम करता हूँ। और जैसे हमारे दो दोस्त हैं जो जिन्होंने इंटरव्यू फेस किए हैं, वो एस्पिरेंट काफ़ी जो इंटरव्यू दे चुके हैं, अभी भी UPSC की तैयारी कर रहे हैं, तो उनका काफ़ी सहयोग रहता है इन कार्यों में, ठीक है। अकेले अकेले से नहीं हो पाता इतना काम, आप समझ सकते हो इन बातों को। और क्वेश्चन देखो इसी तरीके से फ्रेम है, जैसे लास्ट ईयर UPSC ने ऐसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे हैं, तो आप इनको आराम से देख लेना। इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और इसकी जो हम टेस्ट की प्राइस रखते हैं ना, वो इतनी रखते हैं, तीस तीस रुपये के आसपास इनकी प्राइस रखते हैं, ताकि हर एक एस्पिरेंट इनको आ, क्या कर सके, एक्सेस कर पाए। तो इसका लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा। जैसे टेन ईयर की आपने काफ़ी सपोर्ट किया है, काफ़ी प्यार दिया है, तो आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है। ये हमारी वेबसाइट का लिंक है Study IAS with D J dot com, ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप गूगल में भी सर्च कर सकते हो। आते हैं वापस, जैसे अपने द हिंदू की एम सी क्यू की बात कर रहे थे, ठीक है, आगे नेक्स्ट टॉपिक पर हम चलते हैं। तो ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में जैसे जो मोहिनीअट्टम है, उनका मतलब उनकी एक उनका जैसे कनक रेले हैं, उनका क्या हुआ है, निधन हुआ है। तो इनका इंपॉर्टेंट रोल रहा है, तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। UPSC क्या करता है, कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन पूछता है, विशेषकर जैसे जो हमारे शास्त्रीय नृत्य हैं वहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, या पर्सन इन न्यूज़ है, मतलब जो बड़े ग्रेट व्यक्तित्व है उनके भी क्वेश्चन प्रेणी में पूछे जा सकते हैं, तो इनकी जानकारी आपको होना चाहिए। जो कनक रेले हैं, तो इनको देखो पद्म भूषण अवार्ड मिल चुका है, पद्मश्री मिल चुका है, संगीत नाटक अकादमी अवार्ड मिल चुका है। ये इंपॉर्टेंट रोल है। और आप चाहो तो जैसे अच्छे जो एग्जाम्पल होते हैं आप Ethics में, निबंध के पेपर में, या या फिर जैसे महिला सशक्तिकरण का कोई टॉपिक है उसमें आप इनको इनके अच्छे एग्जाम्पल आप बता सकते हो। ये आपके लिए ज़रूरी अच्छे एग्जाम्पल आपके पास होने चाहिए। तो जो शास्त्रीय नृत्य दिग्गज कनक रेले हैं उनका हाल ही में निधन हुआ है, इसलिए चर्चा में है। और ये मोहिनीअट्टम और जो वहाँ का और एक और नृत्य है उसके बारे में भी देखेंगे अभी। तो विशेषकर मोहिनीअट्टम जो नृत्य है उनके लिए काफ़ी प्रसिद्ध रही है। और केरल सरकार का जो गोपीनाथ राष्ट्रीय पुरस्कार है वो भी इनको मिल चुका है। इसके अलावा जैसे इनका जो इनकी जो एजुकेशन है शांति निकेतन में हुई है, थोड़ी थोड़ी डिटेल मैंने यहाँ पे जानबूझ के रखी ताकि ऐसा क्वेश्चन फ्रेम हो तीन चार स्टेटमेंट का तो आप बता पाओ ना। तो इनका कथकली नृत्य, अच्छा कथकली और यहाँ पे हो गया आपका मोहिनीअट्टम, इन नृत्य में इनको काफ़ी महारत हासिल थी, इनमें अच्छा योगदान इन्होंने दिया है। साथ में जैसे इनका काफ़ी अच्छा योगदान रहा है मतलब जो अपने शास्त्रीय नृत्य उसको आगे बढ़ाने में, इसके लिए उन्होंने क्या किया, जैसे एक कह सकते हैं नालंदा नृत्य कला महाविद्यालय की स्थापना की, ठीक है। और इन्होंने नृत्य के अंदर ये पहली महिला है जिनको कह सकते हैं कि पीएचडी की कह सकते हैं पीएचडी की डिग्री इनको मिली है। तो ऐसे कभी-कभी डिटेल क्या होगा, जो माइक्रो डिटेल है वो भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, तो इनको भी हमें देखना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा इनकी एक बुक भी है, मी एंड माई मोहिनीअट्टम। कभी-कभी पुस्तकें भी UPSC प्री में पहले आ चुकी है, एक दो मतलब चीज़ें पता हो तो आप कर सकते हो इनको। और यहाँ पे देखो लिखा है, डॉक्टर रेले ने उन्नीस सौ सत्तर में भारत में पहली बार नृत्य में पीएचडी अर्जित की। और न केवल महिलाओं में, शायद ये फैक्ट ऐसा है कि न केवल महिलाओं में बल्कि सभी में यदि देखें दृष्टिकोण से तो इनका नृत्य के मामले में पीएचडी इन्होंने अर्जित की है, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। ये थोड़ा आप एक बार फैक्ट आप भी गूगल में चेक कर लेना, ठीक है। मैंने चेक किया तो मुझे ये मिला था, तो आप इसको देख लेना, तो काफ़ी अच्छा हो गया। और इनको 2013 में क्या हुआ है, पद्म भूषण भी इनको मिल चुका है। और मोहिनीअट्टम और कथकली में इनका काफ़ी योगदान देखा जा सकता है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, इस बात का ध्यान रखना। और जैसे विशेषकर ये क्वेश्चन तो आए हैं पहले भी, किसको लेकर, मोहिनीअट्टम, इनको लेकर। जैसे हम क्वेश्चन नीचे देखते हैं कौन से क्वेश्चन है।
ये जैसे ये टॉपिक जब जुड़ा हुआ है क्लासिकल डांस से तो आपको ये पता होना चाहिए भारत में कितने शास्त्रीय नृत्य हैं, कहाँ कहाँ पर ये होते हैं। कभी कभी ऐसे सिंपल वाले क्वेश्चन भी आ सकते हैं। बाकी जैसे इसमें टॉपिक में हमने चर्चा में देखा मोहिनीअट्टम के बारे में, तो सारी डिटेल मैंने यहाँ पे मोहिनीअट्टम के बारे में दे दी है, इसको भी आप थोड़ा रीड कर लेना, बहुत सिंपल है, एक बार पढ़ोगे तो आपको याद रह जाएगा, ठीक है। और जो क्वेश्चन आ चुके हैं शास्त्रीय नृत्य के 2014 की यदि बात करें तो एक क्वेश्चन कौन सा है, जैसे यहाँ पे सत्रिया नृत्य जो है क्लासिकल डांस है उसके बारे में आ चुका है, इसकी जो जो डिटेल है, मतलब जैसे कि विशेषकर कौन से देवताओं को समर्पित है, कहाँ पे ये किया जाता है, कौन से इनके अंदर जो वाद्य यंत्र है, है ना, उनको यूज में लिया जाता है। कुछ कुछ शब्दावलियाँ भी कभी कभी क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, इनका आपको पता होना चाहिए और इनका आंसर भी यहाँ पे ऐड कर दिया है, तो ये देख लेना। और जैसे एक बार कुचिपुड़ी 2012 की बात है, क्वेश्चन कौन सा है, कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम के क्वेश्चनों में भी तुलना करके आ गया है। तो ये आप जब आर्ट एंड कल्चर पढ़ते हो जैसे है ना, तो ये जरूर देख लेना, या तो आप आपके पास नितिन सिंघानिया बुक है वो देख लेना, या बुक नहीं है तो आप एक काम करना, जो सी सी आर टी की वेबसाइट है वहाँ पे भी जाके इनके बारे में जानकारी हासिल कर सकते हो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर में आते हैं जिन जिनको आपको जरूर देखना चाहिए, ठीक है। जब जब न्यूज़पेपर में चर्चा में रहती है तो ये टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आर्टिकल द हिंदू में आया था, एक बड़ा आर्टिकल आया था, और वाकई है ना, इसको पढ़ने के बाद मुझे लगा कि यदि कोई UPSC एस्पिरेंट इस लेवल का कंटेंट पढ़ता है, यदि इस लेवल का कंटेंट तैयार करता है तो निश्चित रूप से उसके मेंस में अच्छे मार्क्स आएंगे। लेकिन हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के सामने चुनौती है कि ऐसा कंटेंट वाला कोई न्यूज़पेपर हिंदी में नहीं है। ये मेरा काम है कि मैं आपको साथ लेकर चलूँगा और आपसे वादा करता हूँ कि ये कंटेंट देखना, आप जब आप खुद पढ़ोगे, बार बार रिविजन करोगे और मेंस के एग्जाम में लिख के आओगे ना, तो आपको मज़ा आएगा। तो ये टॉपिक आया था, किस हेडिंग के नाम से था, ये हेडिंग थी कि भारत जैव विविधता में क्या बन सकता है, चैंपियन बन सकता है, लेकिन भारत को क्या करना होगा, बहुत अच्छा काम करना होगा। तो जब ये आर्टिकल पढ़ रहा था तो इस तरीके से लिखा होगा जैसे हम कोई ऐसे लिखते हैं, एक शानदार ऐसे या एक शानदार मॉडल आंसर की तरह लिखा हुआ था, ठीक है। मैं बताऊंगा कैसे लिखा हुआ था। और ये टॉपिक कहाँ काम आएगा अपने, ये UPSC एक तो ऐसे में काम आएगा, बहुत अच्छा है। साथ में ये आपके काम आएगा UPSC में जीएस थ्री में सिलेबस कौन सा अपना, जैसे संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, यानी जो जीएस थ्री के अंदर आपका इन्वायरमेंट का टॉपिक है ना, इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा यहाँ से। याद रखना, हर साल इस पर एक क्वेश्चन फ्रेम हुआ है, यदि ऐसा टॉपिक आप तैयार करते हो तो आपका वैसे भी काम बन जाता है। तो इसके बारे में हम थोड़ा सा जानते हैं। तो इसके बारे में क्या बताया गया है कि जैसे जैसे इसका इंट्रोडक्शन ही हो गया एक तरह से ये, जैसे निबंध के पेपर में आप शुरू में ऐसा लिखते हो या जी एस थ्री में कोई क्वेश्चन आ गया तो ऐसा लिखना उसमें, जैसे कोई भी जो आप क्वेश्चन लिखते हो ना उसके तीन पार्ट होते हैं अपने, है ना। इंट्रोडक्शन पार्ट होता है, एक उसका बॉडी पार्ट होता है, लास्ट में क्या करते हैं हम कंक्लूजन करते हैं, उसका निष्कर्ष पार्ट होता है। तो जैसे इंट्रोडक्शन पार्ट में आप ऐसा लिखते हो कि हाल ही में क्या हुआ है, एक कन्वेंशन हुआ, उस कन्वेंशन में ये चीज़ें निकल के आई, वहाँ पे ये हमने किया है, तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। बॉडी पार्ट में फिर क्या करते हो, पक्ष विपक्ष लिखते हो या जो भी चीज़ें होती है उसके बारे में आप खुल के चर्चा करते हो, खूब डाटा देते हो, खूब खूब एग्जाम्पल उसमें ऐड करते हो, मैप डायग्राम उसमें ऐड करते हो, तो आपके अच्छे मार्क्स आते हैं। और फिर जब कंक्लूड करते हो, निष्कर्ष लिखते हो ना, उसके अंदर ऐसा होना चाहिए कि जो भी आपने ऊपर लिखा है, जो भी आपने पक्ष विपक्ष की बातें की है, लास्ट में जाते जाते ऐसा होना चाहिए कि आपने समस्या का समाधान बता दिया है।
और एक सिविल सर्वेंट का भी ये काम होता है उसकी लाइफ में, या जो भी वो योजनाओं पे काम करता है, जो भी उनके सामने डेट डेली लाइफ में समस्या आती है इनको लेकर, लोक सेवा को लेकर, तो उनको वो सुलझाने के काम करता है। तो UPSC आपका ही जज करेगा कि आप में ये क्षमता है कि नहीं, आप में मेंटल के कैलिबर है कि नहीं समस्या को सुलझाने का। तो मेंस के एग्जाम को जितना मैंने समझा ना, जो एस्पिरेंट इस दृष्टि इस दृष्टिकोण से लिख के आते हैं कि उनका एक आंसर एक सही फ्रेमिंग में लिखा जाएगा। मैंने कितने अच्छे मॉडल आंसर यूट्यूब पे बता रखे हैं कि यार ये तरीका बहुत बेस्ट तरीका है। मैं डेली मैं खुद भी सीख रहा हूँ, टॉपर्स की कॉपीज देखता हूँ, खुद आंसर राइटिंग करता हूँ, न्यू एस्पिरेंट के साथ बात करता हूँ, तो वहाँ से बहुत सारी चीज़ें सीखता हूँ और वो निचोड़ में क्या बताता हूँ आपको यहाँ बताता हूँ। ये प्रैक्टिकल बातें आप समझ गए ना, तो इससे बढ़िया कुछ नहीं होगा। मतलब आप एक सही रास्ते पर चलोगे हमेशा। तो इसमें जैसे हम देखते हैं कि हाल ही में क्या हुआ, जैव विविधता के रूप में हमने देखा कि जैसे काम पे जो कन्वेंशन हुआ है, जैसे मॉन्ट्रियल कनाडा में क्या हुआ है, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन में हमारे ग्रह की जैव विविधता के महत्व को दृढ़ता से व्यक्त किया गया है। और ये कब हुआ था, ये उन्नीस दिसंबर 2022 को हुआ था, जिसमें एक सौ अट्ठासी देशों के प्रतिनिधियों में ने इसमें भाग लिया था। और 2030 तक इसमें बताया गया कि दुनिया की 30 प्रतिशत जो भूमि और दुनिया के महासागरों का 30 प्रतिशत क्या करेंगे हम, उन्होंने टारगेट लिया कि हम इनका संरक्षण करेंगे, जैव विविधता का संरक्षण करेंगे। और इसको एक तरह से हम कह सकते हैं, जैसे थोड़ा English के टर्म भी साथ में देखना, तब भी देखो अपने लेसन का एक फ़ायदा है। हिंदी में कभी कभी होता है, चाहे आप कितना ही अच्छा अनुवाद कर लो या भाव अनुवाद कर लो इनका ना, UPSC इसी अनुवाद से पूछता है। सबसे अच्छी बात है कि UPSC खुद भी ऐसे इसी अनुवाद के साथ ऐसे क्वेश्चन पूछता है, चाहे प्री हो या मेंस हो, तो आपकी एक आदत बन जाएगी हिंदी और English साथ पढ़ने की, है ना। तो हम कह सकते हैं कि उन्होंने क्या अपनाया, हॉल्ट एंड रिवर्स, मतलब हमें कम करना है, जो भी नुकसान हो रहा है उसको एक तरह से वापस रोक देना है, सुधार उसमें लाना है। तो उसके लिए उन्होंने एक प्लीज लिया है थर्टी इंटू थर्टी प्लीज। ये हो सकता है डायरेक्ट प्री में क्वेश्चन बन जाए इस बार। जो आपके एडिटोरियल होते हैं, आर्टिकल होते हैं, वहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये क्या प्लीज इसको लिया गया, क्या उसको क्या बोलते हैं हिंदी में, उन्होंने क्या लक्ष्य रखा है, या क्या मतलब हम एक तरह से हम कह सकते हैं कि थोड़ा हिंदी अनुवाद इसका मुझे वर्ड याद नहीं आ रहा है, लेकिन इसको प्लेज याद रख लो, ठीक है। तो कुछ ना कुछ लक्ष्य उन्होंने लिए हैं थर्टी इंटू थर्टी वाले। कौन से लक्ष्य, दो हज़ार तीस तक हमें ये थर्टी परसेंट जो लैंड वाली डाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी और महासागरों वाली जो बायोडाइवर्सिटी उसको हमें बचाना है। तो इसको ध्यान रखना, थर्टी इंटू थर्टी ये किसका है, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन, ठीक है, इसके तहत आया है। तो इसके क्वेश्चन आपने देखा कितने क्वेश्चन पहले भी आ चुके हैं, तो इसको लेकर क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इसमें बताया गया कि भारत वर्तमान में क्या है, जैसे हम बात करें कि हमारे यहाँ देश की जनसंख्या कितनी सत्रह प्रतिशत है और वैश्विक क्षेत्र का कितना है, सत्रह प्रतिशत जैव विविधता हॉट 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 स्पॉट में भी होस्ट करता है। कि हमारे यहाँ मतलब जो आपने कई बार आ, क्या पढ़ा है, हॉटस्पॉट बायो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट पढ़ा है, कहाँ कहाँ पे, जैसे आपका पूर्वी हिमालय हो गया, पश्चिमी घाट हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, तो उनको भी क्या करता है भारत होस्ट करता है। तो इसको लेकर ये आर्टिकल किस पर किस दिशा में जा रहा है, ये कह रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, हमारा देश इसमें क्या कर रहा है, उसको लेकर है। बाकी ये अच्छी डिटेल यहाँ पे जो आप जरूर देखना, जो आपके प्री में डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है और मेन्स के अंदर आप खुद बताओ, खुद अपनी तरफ से लिखो इनको ना, इंट्रोडक्शन में लिखो।
ठीक है, ये आर्टिकल बहुत पड़ा है, <laughs> आपको समझाते समझाते <laughs> हो सकता है काफ़ी लंबा वीडियो बन जाए, लेकिन मेरा काम क्या है कि मैं कोई चीज़ वो चीज़ स्किप ना करूँ जहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा ना, ये मेरी जिम्मेदारी है। तो कभी कभी बड़ा हो जाए तो इसके लिए आप थोड़ा सा माफ़ कर देना मुझे, क्योंकि जो अच्छी चीज़ होगी उसको तो मैं थोड़ा समय लेके बताऊँगा, और जहाँ पर मुझे लगा कि ये आपको पढ़ना है तो वो नहीं समझाऊँगा, वो आप पढ़ लेना। ठीक है, तो इसमें क्या है, जैसे भारत के प्रोग्राम की बात करते हैं, इतने शानदार कंटेंट, मतलब मज़ा आ जाता है इसको पढ़कर। तो भारत क्या इस मामले में कर रहा है, भारत की क्या पोटेंशियल है, भारत क्या क्षमता विकास के कार्यक्रम अपना रहा है। तो हाल ही में आपने क्या देखा, जो केंद्रीय बजट हमारा 2023 है उसमें आपने देखा ना सात प्राथमिकताएं या सप्तऋषि उसको नाम दिया गया था। तो उसके अंदर हरित विकास की भी बात की गई है, यानी ग्रीन जो ग्रोथ है उसकी भी काफ़ी चर्चा की गई है। जैसे ये क्वेश्चन आप 2023 में मेंस लिखोगे तो आप अपनी तरफ से बताना, जहाँ पे आपको कोई सोल्यूशन बताना हो या अपना कोई स्टेटमेंट लिखना हो ना, तो आप बताना कि हाल ही में जैसे भारत का जो केंद्रीय बजट 2023 में उसमें इसकी किसकी ग्रीन ग्रोथ की बात की गई है, जैसे उसमें सप्तऋषि या सात प्राथमिकताओं में इसको शामिल किया गया है। बहुत अच्छा पॉइंट होगा, उसको अंडरलाइन करना, ठीक है, हाईलाइट कर देना, अंडरलाइन कर देना, हाईलाइट तो क्या करेंगे, अंडरलाइन होगा एग्जाम में, तो वो कर लेना, तो उससे फ़ायदा होता है। तो भारत भी क्या कर रहा है कि हमारे देश की जो जैव विविधता है, चाहे मिट्टी की बात करें, जल की बात करें, सभी जैव विविधता को बचाने का अच्छा प्रयास कर रहा है। ठीक है, इसमें और भी अच्छे प्रयास क्या है, जैसे हमारा एक राष्ट्रीय मिशन है, ग्रीन जो राष्ट्रीय मिशन है, the national mission for green India, इसमें भी भारत काफ़ी ज़्यादा काम कर रहा है किसको, वन आवरण बढ़ाने के लिए। तो ये सेकंड पॉइंट हो गया कि भारत क्या क्या कर रहा है, हमारी क्या जिम्मेदारी है। इसके अलावा क्या कर रहा है, ग्रीन कॉरिडोर क्रेडिट प्रोग्राम है, इसका उद्देश्य क्या है, कंपनियों, व्यक्तियों और स्थानीय निकायों द्वारा पर्यावरणीय रूप से स्थायी और उत्तरदायी कार्यों को प्रोत्साहन, इंसेंटिव उनको दिया जा रहा है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कभी कभी हो सकता है प्री में बन जाए यहाँ से कि ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम क्या है, तो ये इतना भी आपको याद रहेगी ना एक लाइन, तो आपका क्वेश्चन आराम से सोल्व हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह एक आपने इस बार बजट में देखा होगा मिष्टी जो है, मिष्टी प्रोग्राम, ये देखा होगा किसके लिए, ये है mangrove initiative for shoreline habitat habitats and tangible income. आपने देखा कि विशेषकर जैसे कई बार होता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर हम क्रिएट करते हैं या अन्य कारणों से क्या होता है, मैंग्रोव वनों को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, तो इसको मैंग्रोव वनों को बचाने के लिए एक शानदार प्रोग्राम है। विशेषकर जैसे जलवायु परिवर्तन के कारण को कम करने के लिए मैंग्रोव और तटीय पारिस्थितिकी तंत्र में इसमें महत्वपूर्ण योगदान होगा इनको बचाने में, तो ये एक प्रोग्राम हो गया। देखो कितने अच्छे कीवर्ड आ रहे हैं यहाँ पे, इनको ध्यान रखना, अच्छी योजनाएं आ रही है। इसके अलावा क्या हो रहा है, एक पीएम प्रणाम प्रोग्राम का भी चर्चा मेरा बजट में रहा है। तो क्या हो रहा है, जो कीटनाशक उर्वरक है उनको कम करने के लिए एक तरह से हम इसमें अच्छा योगदान दिया जा रहा है, तो ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। एक और इंपॉर्टेंट क्या है, अमृत धरोहर योजना। इसमें क्या है कि इसमें सीधे तौर पर हमारी जैविक संपदा का उल्लेख है और उम्मीद की जाती है कि जो आर्द्रभूमि के इष्टतम उपयोग को प्रोत्साहित करे ना, इनको बचाने के लिए अमृत धरोहर योजना डायरेक्ट आ सकता है, किससे जुड़ी हुई है, तो ये एक तरह से आप कह सकते हो वेटलैंड से संबंधित हो गया। इसके अलावा जैव विविधता, कार्बन स्टॉक, पर्यावरणीय पर्यटन के अवसरों और स्थानीय समुदायों के लिए आय सृजन को बढ़ावा देना है, इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ये भी प्री में आ सकता है। जितनी भी चीज़ें अब अब तक हमने चर्चा में की है ना, ये तो मेंस में तो आएगी आएगी, या मेंस में आप खुद बताओगे, बल्कि यहाँ से हर एक पैराग्राफ में प्री में भी क्वेश्चन छुपा हुआ है। ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा था ना कि आज का वीडियो कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये चीज़ें जानबूझ के दोहराना चाहता हूँ कि आप थोड़ा सीरियस हो जाओ, एकदम सीरियस पढ़ाई करो।
इसके अलावा जैसे हमारा जो वन और पर्यावरण जलवायु मंत्रालय, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है हर एक सेक्टर में, चाहे बायोडाइवर्सिटी की बात करें, नेशनल पार्क या जो टाइगर रिजर्व है या कई सारी चीज़ों में करा है। इसमें एक चर्चा में था कि जैसे उत्तर प्रदेश में एक वेटलैंड चर्चा में थी हैदरपुर, ठीक है, उसको काफ़ी संरक्षण प्रदान किया, हाल ही में चर्चा में रहा। तो वेटलैंड एक हमने ऊपर पढ़ी गुजरात में, एक यहाँ पे पढ़ी, यहाँ पे पढ़ी, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, ऐसे तीन चार वेटलैंड आ गई तो क्वेश्चन बन जाएगा, इनसे फ्रेम हो जाएगा कहाँ कहाँ वेटलैंड कहाँ पे। अभी हमने क्वेश्चन दिखाया दो हज़ार बाईस में ऐसा ही क्वेश्चन आया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और इसमें साथ में क्या होना चाहिए, देखो हमारी सरकार प्रयास तो कर ही रही है, लेकिन जब तक जितने भी स्टेक होल्डर थे, आपने एक चीज़ नोटिस की होगी ना कि कोई भी समस्या है, कोई भी समस्या को हम ले लें, चाहे इन्वायरमेंट की समस्या ले लें या कोई सामाजिक समस्या, मानवीय समस्या देख लें, जब तक जितने भी स्टेक होल्डर उसमें साथ नहीं आएंगे ना, तब तक उस समस्या का समाधान नजर नहीं आएगा। तो उसमें आगे बहुत शानदार कार्यक्रम जो क्रियान्वयन होने चाहिए उनको लेकर बताया गया। जैसे इसमें एक बताया गया है अच्छे पॉइंट की जो भी कार्य हम कर रहे हैं उसमें साइंटिफिक अप्रोच के साथ हमें काम करना चाहिए, प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ काम करना चाहिए। तो इसमें क्या है कि जैसे जो साक्ष्य आधारित कार्यक्रम होना चाहिए कि हमारे पास डाटाबेस होना चाहिए कि जो भी हम प्रोग्राम कर रहे हैं, जहाँ पे इंप्लीमेंट कर रहे हैं, तो क्या उसका जो आउटपुट निकल के आ रहा है या जो या फिर सकारात्मक उससे क्या निकल के आ रहा है, तो उसको हम हमें देखना चाहिए, हमेशा ध्यान रखना चाहिए। तो ये कीवर्ड होते हैं, ये जो कीवर्ड है ना कि एविडेंस बेस्ड इंप्लीमेंटेशन, ये आपके लिए इंग्लिश मीडियम वाले भी ध्यान रखना, ऐसे कीवर्ड को लिख लो अपनी डायरी में, आप खुद बताओगे। इसके अलावा जैसे विज्ञान आधारित और समावेशी निगरानी कार्यक्रम, सभी को इसमें शामिल करने की आवश्यकता है, ठीक है। जो भी प्रयास हम कर रहे हैं राष्ट्रीय, स्थानीय, वैश्विक स्तर पर, सबको मिलकर इसमें काम करना होगा। तो ये आपके लिए एक अच्छा कीवर्ड हो गया, ठीक है। A science based and inclusive monitoring programme, याद रखना ये कीवर्ड आपके लिए, ये जिनको हाईलाइट कर रहा हूँ, हिंदी और इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी दोनों ध्यान रखना इस बात का। ये कीवर्ड आप मेंस के एग्जाम में खुद लिखोगे, मजा आएगा देखना, अच्छे मार्क्स मिल के आएंगे, इनको हाईलाइट करना। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे नए मिशन और कार्यक्रम है जिनमें प्रभावी ढंग से क्या है, पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता और मूल्यांकन की आधुनिक अवधारणाओं का उपयोग करना चाहिए। ये भी एक अच्छा कीवर्ड है जिनको अलग से हाईलाइट करना आपको, ठीक है, इफेक्टिव तरीके से हम कह सकते हैं। और इसके अलावा जैसे आ, हमारे वेटलैंड इकोसिस्टम का भविष्य इस बात पर निर्भर करेगा कि जैसे हम हमारा एग्रीकल्चर सिस्टम कैसा है। आपने ये देखा कि हम बहुत सा बहुत सारे वैश्विक दृष्टिकोण से हमारे देश में हम देख रहे हैं कि जल संकट देखा जा रहा है, कहीं वर्षा अधिक है, कहीं सूखे का संकट है। तो इसमें ये बताया गया कि जैसे वेटलैंड जो है उनका संरक्षण कैसे कर सकते हैं, क्योंकि वेटलैंड डिपेंड करेगा पानी पर, और पानी हम कैसे बचा सकते हैं। तो इसमें बताया गया कि कैसे कृषि जो हमारा सेक्टर है उसके अंदर हम ऐसे बीजों का विकास करें या ऐसी फसलों फसलें बोएं जिसमें पानी की कम हमें आवश्यकता पड़े, तो कहीं ना कहीं हम जल का संरक्षण कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे इसमें एग्जाम्पल दिया, जैसे मिलेट्स का हम ऐसा प्रयोग कर सकते हैं कि मिलेट्स क्या कर सकते हैं, एक तरफ न्यूट्रिशन को बढ़ावा देंगे, दूसरा इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है जिनमें जल की कम आवश्यकता होती है। इसके अलावा जो शहरी क्षेत्र है उसमें जल का बहुत ज़्यादा कई बार दुरुपयोग होता है, तो कैसे हम उसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं या जो गंदा जल है उसको हम बचा सकते हैं, तो उसको भी इसमें बताया गया है। तो हमारा वेटलैंड इकोसिस्टम के को भी इसमें शामिल किया गया है। देखो बहुत सारी चीज़ें कीवर्ड है, मतलब मज़ा आता है इस आर्टिकल को पढ़ के, है ना। आप देख रहे हो इस आर्टिकल को, आप दोबारा जब दो तीन बार रीडिंग मारोगे ना, या आप द हिंदू खुद पढ़ते हो तो आपको मज़ा आएगा इस टॉपिक को पढ़ के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
और साथ में इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई है कि जैसे हरित भारत मिशन की बात करें, ग्रीन इंडिया मिशन की बात करें, तो इसमें भी अच्छे अच्छी चीज़ बताई गई है कि जहाँ तक हरित भारत मिशन का संबंध है, कार्यान्वयन को वृक्षारोपण के बजाय पारिस्थितिकी बहाली पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। कि केवल हम इस पर फोकस ना करें कि हमें पेड़ लगाना है पेड़ लगाना है, बल्कि ये भी ध्यान रखना है कि एक तो जिस क्षेत्र में जैसे हम पेड़ लगा रहे हैं तो वहाँ का पारितंत्र कैसा है, वहाँ का जल क्लाइमेट कैसा है, हमें वैसे ही पेड़ लगाने चाहिए। ऐसा नहीं कि जैसे कई बार ऐसा होता है कि दूसरे जो क्षेत्र होता है, बायोडाइवर्सिटी क्षेत्र होता है, उसका उसके पेड़ हम दूसरे में लगा रहे हैं, तो ऐसा होगा कि ये फिर समस्या का समाधान नहीं है। तो हमें ये भी देखना होगा, ठीक है, इन चीज़ों को भी हमें महत्व देना होगा कि पारिस्थितिक तंत्र को हम सही से समझें और जो भी हम योजना लागू कर रहे हैं तो उसके तालमेल उनमें होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जैसे मैंग्रोव फैल की हम बात करें तो जैसे चलो हम मैंग्रोव फैल की बात करें कि हमें मैंग्रोव वनों का विकास करना है, लेकिन तटीय जो पारितंत्र है उसका भी बचाव करना है। कैसे? जैसे एक साल्ट पेन और जो कोस्टल मड फ्लैट्स होते हैं उनका भी एक उनका भी एक रोल होता है पारितंत्र में, उनकी जीवित जैविकता अलग अलग होती है। तो जब भी आप जैसे मैंग्रोव फैल का विकास करते हो, मैंग्रोव वन लगाते हो, तो इनका भी ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि आप इनके चक्कर में इनको नुकसान पहुंचा दो। तो ये साइंटिफिक आपके पास नॉलेज डाटा होना चाहिए, तभी आप इन समस्याओं को मिटा सकते हो, सही से मतलब बायोडाइवर्सिटी का विकास कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने इस आर्टिकल में क्या देखा, ये पूरा का पूरा आपके पता नहीं कहाँ कहाँ काम आएगा। मेरा आपसे प्रॉमिस है, ऐसे आर्टिकल को एडिटोरियल को पढ़ते हो तो आपकी मेंस के एग्जाम में और उससे दस बीस पचास नंबर ज़्यादा आएंगे, ठीक है। और ये मैं देखता हूँ इसको मैं कहाँ कहाँ यूज़ करूँगा, इसको एसे राइटिंग में ले जाऊँगा, इसको एथिक्स में ले जाऊँगा, इसको G S one two three में जहाँ मुझे लग, लगेगा उसके अच्छे एग्जाम्पल और सरकार की योजनाओं को, सरकार के प्रयासों को मैं इस्तेमाल करूँगा। और ये हमें दिखाता भी है कि ऐसे आर्टिकल के अच्छे कीवर्ड आप मेन्स में कैसे इस्तेमाल करोगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और लास्ट में कंक्लूड कर रहा है। अब अब कंक्लूड ये आर्टिकल जब हो रहा है तो ऊपर तो हमने बात की कि हमारे पास अप्रोच क्या है। देखो हमने जो इसका टाइटल देखा था ना कि कैसे भारत जैव विविधता में चैंपियन बन सकता है, तो ऐसे नहीं बन सकता, हवा में चैंपियन नहीं बन सकता। चैंपियन कब बनेगा? जब हम काम करेंगे। तो काम के लिए हमने बताया कि भारत सरकार कितनी योजनाएं लेके आई, चाहे बजट की बात करें, इकोनॉमिक सर्वे की बात करें या सरकार की और योजना की बात करें जो इन्वायरमेंट को बचाने में काम आ रही है, तो हमने उसकी बात की। बाद में हमने साइंटिफिक अप्रोच की बात की कि ऐसे काम नहीं चलेगा, योजना हमने बना दी लेकिन जब तक योजना का इफेक्टिव क्रियान्वयन नहीं होगा तब तक समाधान नहीं होगा, या साइंटिफिक अप्रोच के साथ काम नहीं करेंगे, या कम्युनिटी को हम शामिल नहीं करेंगे, या जो जहाँ की डाइवर्सिटी है, जैसे ऐसा नहीं हो सकता कि राजस्थान के जो आप जो पेड़ पौधा आप लगा रहे हो राजस्थान में, या आप वहाँ पे क्या जैसे हिमालय में नहीं लगा सकते या हिमालय वाले राजस्थान में नहीं लगा सकते। आपको ये नॉलेज होना चाहिए कि जो भी आप प्रोग्राम कर रहे हो। पहले ऐसा हुआ था कि पुराने समय की बात करें नाइनटीन सेवेंटी एटी की, तो उसमें उस समय ये हुआ था कि हमने वनारोपण जो कार्यक्रम चलाए थे उसमें गलत पेड़ पौधे लगा दिए। जैसे राजस्थान में ऐसा हुआ कि यहाँ पे जैसे जो यूकेलिप्टस क्या बोलते हैं, सफ़ेदाम बोलते हैं उसको, है ना, वो उसके पेड़ लगाए, लेकिन वो पेड़ क्या ज़्यादा पानी कंज्यूम करते हैं तो एक तरह से जल संकट पैदा कर दिया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना, इस बात को समझ गए होंगे। लास्ट में इसको कंक्लूड किया कि जो लोकल कम्युनिटी है ना उसका इन्वॉल्वमेंट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो स्थानीय समुदाय होते हैं ना उनके पास भंडार है नॉलेज का, स्थानीय नॉलेज का, क्योंकि ये पारितंत्र के साथ प्रत्यक्ष रूप से जुड़े रहते हैं। तो ये बहुत शानदार पॉइंट शामिल किया है कि जो स्थानीय या जो हम कह सकते हैं जो नोमेडिक स्थानीय प्रजातियाँ हैं, समुदाय हैं, उनको भी इसमें शामिल करना चाहिए। उनके पास एक पारंपरिक नॉलेज का भंडार होता है और कैसे वो चीज़ों को करते हैं। आपने देखा कई जैसे पवित्र वन है, उनका नॉलेज आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये साथ में बताया कि सभी स्टेक होल्डर मिलकर इसमें अच्छा कार्य कर सकता है, अच्छे मतलब चीज़ों को आगे बढ़ा सकता है। ठीक है, लास्ट में इसमें कंक्लूड करते लिखा गया है कि जैव विविधता और मानव कल्याण पर राष्ट्रीय मिशन, जिसे पहले से ही प्रधानमंत्री जी की विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार सलाहकार परिषद द्वारा अनुमोदित किया गया है, इसमें कई सारी चीज़ें अच्छी यहाँ पे लिखी गई है। तो ये आर्टिकल एंड होता है। इसको पढ़ाते पढ़ाते ही काफ़ी टाइम लगा, लेकिन क्वेश्चन देखो कैसे आते हैं। अब आपको पता लगेगा कि कैसे जी एस थ्री या जी एस टू के जो क्वेश्चन आते हैं डायरेक्ट Newspaper से आते हैं, लगभग आपका काम बन जाएगा। तो 2022 के एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक तापमान की चर्चा कीजिए और वैश्विक जलवायु पर इसके प्रभाव का उल्लेख कीजिए। क्योटो प्रोटोकॉल 1997 के आलोक में इसको करना है। तो ये हो सकता है कि जो अभी हम मॉन्ट्रियल वाला पढ़ रहे हैं, इस बार जो हुआ था उसको लेकर कुछ ऐसा बन जाए। ठीक है, जो आपकी थर्टीन थर्टी जो प्लेज है उसके बारे में क्वेश्चन मेंस में आ जाए कि कैसे जैव विविधता का संरक्षण करेगी, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा। ठीक है, और देखते हैं जैसे 2021 में हमने देखा कि कोप 26 हुआ था, तो कोप 26 को लेकर दो क्वेश्चन आ गए एक ही साल में। ठीक है, यहाँ पे देखो 25 मार्क्स के क्वेश्चन डायरेक्ट आपके Newspaper से आए एकदम। तो इसी तरीके से इस बार भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं, ये क्वेश्चन आप देख लेना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। ठीक है, तो ये चर्चा में रहा है अभी हाल ही में, क्या है किलाड़ी, ये एक प्राचीन संगम काल का एक जगह बताई जा रही है जिसमें संगम काल के साक्ष्य यहाँ पे मिले हैं। तो ऐसा क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। तो 2022 में क्या तमिलनाडु का किलाड़ी और कोंडागई स्थल जो है वहाँ पर क्या मिले हैं, 74 कार्नियल मनके मिले हैं, जैसे ये दिखाई दे रहे हैं ना फोटो में आपको, मनके यहाँ पे मिले हैं। तो ऐसे क्वेश्चन क्वेश्चन आते हैं प्री में जब ऐसी चीज़ें चर्चा में रहती है। तो, तो इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि ये क्षेत्र कहाँ पे, दक्षिण तमिलनाडु के शिवगंगा जिले में क्या है, किलाड़ी एक छोटा सा गाँव है और ये मंदिरों के शहर मदुरै से कितना 12 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। वेगी नदी इंपॉर्टेंट हो गया, देखो वेगी नदी और ये ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, ये दिन की बात करो, किलाड़ी की बात करो, किस नदी के किनारे पर है, वेगी नदी के किनारे पर। यहाँ पे 2015 से क्या हो रहा है, खुदाई चल रही है, उत्खनन कार्य चल रहा है। तो यहाँ पे क्या मिला है, संगम युग का तमिलनाडु में एक शहरी सभ्यता के साक्ष्य मिले हैं। ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। संगम युग की बात करें तो ये क्या है, हमारे प्राचीन जो हम हिस्ट्री पढ़ते हैं, प्राचीन इतिहास के काल पढ़ते हैं, उसका एक काल है। इसको माना जाता है लगभग तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर तीसरी शताब्दी मतलब ईस्वी के बाद में। ठीक है, तीन सौ एक कह सकते हैं ईसा पूर्व के बाद से लेकर ये तीन सौ चार सौ ईस्वी के आसपास इनको माना जाता है। कई विद्वान इसको लेकर कंफ्यूज है, कंफ्यूज क्या है इनको बोलेंगे, उनके बीच में सहमति नहीं कि अलग अलग काल बताते हैं। लेकिन चलो Newspaper में ये दिया था तो यहाँ पे यही हम देखेंगे थोड़ा सा। बाकी तो हम जैसे हिस्ट्री के अंदर संगम काल के पढ़ते हैं, ऐसे क्वेश्चन पहले भी आए हैं। संगम साहित्य के क्वेश्चन आपने देखा होगा प्री की एग्जाम में आए हैं।
ठीक है, तो इसमें किलाड़ी में क्या बताया गया, प्रारंभिक ऐतिहासिक काल में कुछ चीज़ें यहाँ पे बताई गई कि कहीं ना कहीं ये होता है कि जो हमारे लापता लिंक है, इनको कह सकते हैं कि जो हिस्ट्री की किताबों में हम पढ़ते हैं कि जो काल या हम संस्कृति या समाज का जो एक एग्जाम्पल देखते हैं या पहले में क्या क्या होता था, उन चीज़ों को भी इससे समझने में फ़ायदा मिलेगा। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तो ज़्यादा मुझे ये लग रहा है कि वेगी नदी घाटी है, इनको लेकर ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये आर्टिकल चर्चा में था, कुछ कुछ इसमें विवाद भी चल रहा है उसको लेकर भी था, लेकिन शामिल करने का मकसद क्या था, क्वेश्चन कैसा है देख, देखना एक बार। लास्ट ईयर 2022 की एग्जाम में क्वेश्चन आया कि दक्षिण भारत की गंडीकोटा घाटी केनियन निम्नलिखित नदियों में से किस पर निर्मित हुई है, तो इसका जवाब भी आप देना ट्वेंटी फोर बाईस का क्वेश्चन। ये आसान क्वेश्चन है। तो ये जो हम पढ़ रहे थे अभी है ना, वेगी नदी वगैरह, तो इनका भी क्वेश्चन ऐसा ही फ्रेम हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एंड हो गया आज। ठीक है, बढ़िया है, आज हमने अच्छा पढ़ा है, मुझे पढ़ा के भी मज़ा आया इसको ना, काफ़ी <laughs> पढ़ाने में जोर आया इसको आज। चलो, आप लोगों का सपोर्ट और प्यार रहेगा तो ऐसे ही कंटिन्यू अच्छे वाले लेसन जहाँ से आपको लगता है कि हर एक न्यूज़ में इससे क्वेश्चन बन सकता है, मैं ऐसी न्यूज़ आपके लिए लेकर आता हूँ प्री और मेंस के हिसाब से। बाकी तो आप बताओगे कि आज का लेसन कैसा लगा आपको, विशेषकर कोई लास्ट तक पहुँचा है यहाँ तक सुनते सुनते इसको, तो वो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा कि आपको मज़ा आया कि नहीं आया, आप रियल में यहाँ से कुछ सीख सीख कर जा रहे हो या मतलब ऐसे टाइम पास हम कर रहे हैं। ज़रूर अपनी ओपिनियन बताया करो, उससे फ़ायदा मिलता है, क्योंकि आप ही डिसाइड करोगे कि ऐसे लेसन लगातार बनने चाहिए या नहीं बनने चाहिए या इनमें क्या सुधार होना चाहिए। आपकी ओपिनियन मेरे लिए बहुत मायने रखती है। ठीक है, कमेंट करके बताना। साथ में आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करना और हमारी वेबसाइट पर विजिट करना ना भूलना। बहुत बहुत धन्यवाद।